You are most welcome at our channel LAJAWAB KHANA SWAD KA NAZRANA। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं लेकर आई हूँ एक नई बहुत ही टेस्टी, जूसी और अलग तरह की मिठाई जिसे पाल केक कहते हैं। ये केरल की फ़ेमस मिठाई है। ये मिठाई बहुत ही डिलीशियस होती है, 10 से 15 मिनट में बन जाती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। आप सोच रहे होंगे कि इस मिठाई को पाल केक क्यों कहते हैं, तो इसके बारे में भी इस वीडियो में ही बात करेंगे, तो बने रहिए वीडियो में एंड तक। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और फ्रेंड्स और फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, तो इससे मुझे और भी अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने की इंस्पिरेशन मिलती है। तो मज़ेदार सा पाल केक बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बड़े से बाउल में लेंगे 1/4 कप दही, इसमें डालेंगे 2 टेबलस्पून घी, ये मेल्टेड घी है। अब दही और घी इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए और बिल्कुल स्मूथ सा दिखने लगे तो फिर मैं इसमें डाल रही हूँ 2 टेबल स्पून मिल्क पाउडर। जो सा भी मिल्क पाउडर आपके यहाँ अवेलेबल है आप वो डाल सकते हैं। अब इन्हें हम हल्का सा मिक्स कर लेंगे और फिर मैं डाल रही हूँ इसमें 2 चुटकी नमक, जो पाल केक की मिठास को बैलेंस करेगा और इसका टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हेंस कर देगा। तो आप ज़रूर से डालिएगा और फिर देखिएगा इसका टेस्ट कितना लाजवाब आता है। अच्छा, फिर मैं इसमें डाल रही हूँ 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा और 1/4 टीस्पून मैं इसमें डाल रही हूँ कुटी हुई हरी इलायची। कोई भी मीठा मैं बना रही हूँ तो उसमें हरी इलायची मैं ज़रूर डालती हूँ क्योंकि इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे 1 कप मैदा। अच्छा, मैदे की जगह आप चाहें तो आधा आटा और आधा मैदा भी ले सकते हैं और पूरा आटे का भी बना सकते हैं। टेस्ट तीनों तरीके से बहुत अच्छा आएगा। अब मैदे को हम पहले इस तरह से मिक्स कर लेंगे और हमें इसका एक थोड़ा सख्त सा डो बनाना है, बहुत सख्त भी नहीं बनाना है, जैसे रोटी के लिए बनाते हैं तो बस उससे थोड़ा सा हार्ड। तो पहले हम मिक्स कर लेंगे और फिर जितनी ज़रूरत होगी उस हिसाब से हम चम्मच से थोड़ा-थोड़ा दूध ऐड कर लेंगे। तो यहाँ मैंने 1 चम्मच दूध डाला, इसे मिक्स करेंगे और अगर ज़रूरत लगेगी तो फिर और आधा या 1 चम्मच और मिलाएंगे। तो यहाँ मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने आधा चम्मच दूध और इसमें डाल दिया है। अब इसे खूब अच्छे से हमें गूंदना है और इसका एक बढ़िया सा स्मूथ सा चिकना सा डो तैयार कर लेंगे। इसे बनाने का तरीका काफ़ी केक से मिलता जुलता है, मे बी इसीलिए इसे पाल केक कहा जाता है। इसे मैंने बहुत अच्छे से गूंद लिया है और इसका एक स्मूथ सा चिकना सा डो तैयार कर लिया है। तो अब इस पर हम हल्का सा घी लगा देंगे या ऑयल लगा देंगे और फिर इसे ढक कर हम 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। और इतनी देर में हम बनाएंगे चाशनी।
पाल केक के लिए।
तो चाशनी के लिए मैंने लिया है 2 कप चीनी और 2 कप ही पानी।
फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे और थोड़ी थोड़ी देर पर हम इसे चलाते रहेंगे जब तक कि चीनी घुल ना जाए, क्योंकि अगर चम्मच हम नहीं चलाएंगे तो चीनी नीचे से चिपकने लगती है। अच्छा, फिर हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून क्रश की हुई छोटी इलायची। इससे बहुत अच्छी सी खुशबू आ जाएगी और फ्लेवर और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा। कुछ स्ट्रैंड्स मैं केसर के डाल रही हूँ, आप चाहें तो केसर डालें या फिर केसर की जगह थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर भी डाल सकते हैं। भी डालें तो भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो चाशनी में बॉयल आ गया है। अब हम इसमें हाफ नींबू का रस डाल देंगे जिससे कि चीनी में क्रिस्टलाइजेशन ना हो। कभी-कभी ऐसा होता है कि चाशनी जब ठंडी होती है तो उस पर वाइट वाइट सी शक्कर जम जाती है, तो नींबू डाल देने से वो नहीं होगा। अच्छा, चाशनी को एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, इसे बस चार से पाँच मिनट और पका लेंगे कि ये चिपचिपी सी हो जाए। तो देखिए चार से पाँच मिनट के बाद जब थोड़ा सा हम चम्मच से लेकर फिंगर्स पे इस तरह से करते हैं तो हमें चिपचिपा सा फील होता है। बस हमें इतना ही इसको पकाना है। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे ढककर रख देंगे। तो पंद्रह मिनट हो गए हैं, आटा हमारा बढ़िया से सेट हो गया है। तो अब इसे हम एक से दो मिनट और अच्छे से गूंद लेंगे जिससे कि ये और भी बढ़िया सा स्मूथ हो जाए। इसका एक स्मूथ सा पेड़ा या लोई बना लेंगे और फिर हम इसे बेलेंगे। पाल केक बनाना बहुत आसान है और बहुत कम इंग्रेडिएंट से बन भी जाता है। इसे हम बहुत पतला नहीं बेलेंगे, थोड़ा मोटा ही बेलेंगे। मैं इसे चौकोर बेल रही हूँ थोड़ा, आप चाहें तो इसे गोल भी रोटी की तरह बेल सकते हैं। बस ये है कि चौकोर बेलने से साइड से कटिंग थोड़ा कम निकलती है। तो मैंने इसे बेल लिया है, अब चलिए इसे काट लेते हैं।
आप चाहें
तो इसे चौकोर भी शेप दे सकते हैं या फिर रिक्टेंगुलर पसंद है तो रिक्टेंगुलर शेप दे दें।
पाल केक का टेस्ट तो बहुत बढ़िया आने वाला है।
तो सबसे पहले मैं इसे सीधा सीधा काट लूँगी। तो आप वीडियो में देखते जाइए, जिस तरह से मैंने इसे काटा है उस तरह से आप भी काटते जाएं। मैंने पाल केक को रिक्टेंगुलर शेप में कट किया है और मैं आपको उठाकर दिखा दे रही हूँ कि देखिए पाल केक को मैंने थोड़ा मोटा काटा है। आप इसकी थिकनेस अपने हिसाब से थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन्हें हम निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे और साइड वाले जिनका शेप सही से नहीं आया है तो उसका हम फिर से पेड़ा बना लेंगे और बेल कर फिर से कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने सारी मिठाइयों को काट कर रेडी कर लिया है। तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। एक कढ़ाई में मैंने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया था मीडियम फ्लेम पर। ऑयल जब हल्का सा गर्म हो जाए तो हम इसमें अपनी मिठाई एक एक करके डालेंगे। जितनी आसानी से एक बार में आ जाए कढ़ाई में उतनी ही डालें। अच्छा, एक बात का ख्याल रखें कि इसे हमें स्लो टू मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है, क्योंकि अगर हम आंच तेज़ रखेंगे तो ये बाहर बाहर से पक जाएगी और अंदर से कच्ची रह जाएगी। इसलिए स्लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इसे पकाएं। अच्छा, मिठाई डालने के बाद एक से दो मिनट चम्मच ना चलाएं। थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे कि ये अपने आप ही तैर कर ऊपर आने लगेगी ऑयल में और इसका कलर भी वाइट होने लगेगा। तो अब हम इसे उलट पलट कर अच्छे से दोनों साइडों से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे।
और ये देखिए कितना बढ़िया गोल्डन कलर इसका आया है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। इसके साइड्स में आप देख सकते हैं कि इसमें लेयर्स सी नज़र आ रही होंगी। इसका मतलब कि हमारा पाल केक बिल्कुल परफेक्ट बन रहा है और इसी के थ्रू ये अच्छे से चाशनी को पिएगा और अंदर तक सॉफ्ट और जूसी बनेगा। रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और फ्रेंड्स और फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे मुझे और भी अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने की इंस्पिरेशन मिलती है। और अब पाल केक पर डालेंगे बहुत ही टेस्टी और खुशबूदार चाशनी। अच्छा, चाशनी अगर ठंडी हो गई है तो इसे हल्का सा गर्म कर लें और फिर इस पर डालें। चाशनी अच्छे से डालेंगे जिससे कि पूरे पाल केक उसमें डिप हो जाएं। इसे ढककर हम डेढ़ से दो घंटे के लिए रख देंगे जिससे चाशनी अच्छे से अंदर तक जज्ब हो जाए। चाशनी में डिप किए हुए इसे एक घंटा हो गया है तो अब इसे अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स और चांदी के वर्क से गार्निश करिए बिल्कुल मार्केट वाले स्टाइल में और फिर सर्व करिए। कोई जान ही नहीं पाएगा कि आपने इतने कम टाइम में और इतनी आसानी से इतनी डिलीशियस मिठाई घर में बनाई है। अपनी खुशियों को और अपने आने वाले त्यौहार को इस बहुत ही टेस्टी जूसी मिठाई के साथ सेलिब्रेट करिए। तो सर्व करते टाइम इस पर डालेंगे थोड़ी सी गुनगुनी चाशनी और फिर इसे चलिए हम कट करके भी आपको दिखाते हैं। और ये एकदम परफेक्ट, सॉफ्ट, जूसी और बहुत डिलीशियस बना है। उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आप सबको बहुत पसंद आएगी। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। इस रेसिपी को आप लोग लाइक शेयर ज़रूर करिए। साथ ही आपके अपने चैनल LAJAWAB KHANA SWAD KA NAZRANA को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल के आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए, तो इससे आपको हमारी रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएंगे। मिलते हैं बहुत जल्द एक और लाजवाब रेसिपी के साथ। Thank you very much for watching.